हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Wizard Academy में। और ये algebra की सीरीज चले और ये पार्ट पंद्रह है आपका, और हम लोग ने पार्ट चौदह सक्सेसफुली ख़त्म कर लिए हैं। इसका लंबा युद्ध है क्योंकि मेंस लेवल तक का क्वेश्चन आता है और हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। cgl के अलावा भी Railway आपका हो गया और आपके आईबी हो गया, बहुत सारे एग्जाम में इसका बोलबाला रहता है। तो चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं इस पार्ट में और देखते हैं क्या खास होने वाला है। देखिएगा दोस्तों पार्ट चौदह में जहां से हमने क्वेश्चन खत्म किए थे उन्हीं पैटर्न को भी आगे बढ़ाएंगे, फिर नेक्स्ट पैटर्न डालेंगे। तो अभी हम लोग पढ़ते हैं। तो हमें आपका a माइनस बी दे रखा है, आपका स्क्वायर पूछा गया है और यहाँ पर माइनस से माइनस में जाना है, तो ऐसा कोई नियम नहीं होता है। हमें पता है कि आपका पहली बात तो हमें माइनस से हम आपका प्लस में जा सकते हैं, तो अब हमें प्लस निकालना पड़ेगा, तो हम प्लस से फिर आपका इसमें ए प्लस बी और ए माइनस बी का रूल लगाएंगे। यही वाला पैटर्न चल रहा था। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर ये पहली बात तो यहाँ देखेंगे यहाँ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है जो कि नीचे लिखा है, यहाँ थ्री का स्क्वायर नाइन होता है जो कि ऊपर लिखा है। यानी हमें पूरे समीकरण में किससे गुणा कराना पड़ेगा आपका आपका थ्री बाई फोर से इंटू कराना पड़ेगा। अगर हम पूरे समीकरण में थ्री बाई फोर से इंटू करा देंगे तो जो हमें चाहिए एक्चुअली में वो हमें प्राप्त हो जाएगा। मतलब आपका ये एट है तो यहाँ पर आपका थ्री बाई फोर हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट और थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा। अभी एंट्री कराएंगे तो ये चार से चार कट जाएगा, ऊपर आ जाएगा तीन एक्स जो कि हमें चाहिए था, इसीलिए इतना ड्रामा किया। और यहाँ से तीन से तीन कट जाएगा, ये चार एक्स आ जाएगा आपका नीचे और ये आपका हो जाएगा छः। ठीक है, अब आप इससे माइनस से आपका प्लस में जाना है तो क्या करते हैं आपको पता है, माइनस से प्लस में जाने के लिए आपका आपको सिंपली सा पता है कि आपको क्या करना होता है। जैसे अब हमें three x plus one upon four x निकालना होगा, हम लोगों ने ढेरों सवाल किए गए थे, तो माइनस वाले दिए नंबर का स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर छः का स्क्वायर हो जाएगा आपका, प्लस आपका फोर ए बी करना पड़ेगा और ध्यान रखना पड़ेगा ए और बी अलग अलग है दोनों। तो अगर हम आप देखेंगे तो यहाँ पर ए की जगह थ्री एक्स है और बी की जगह आपका वन अपॉन फोर एक्स है, ठीक है ना। अगर आप समझ में आ रहा होगा तो ये हिस्सा आपका कट जाएगा आपका, ठीक है ना। अब यहाँ से अगर आप निकालेंगे प्लस वाला निकल आएगा तो तीन x plus one upon four x अगर हम करेंगे तो अगर हम देखेंगे तो छः का स्क्वायर छत्तीस और छत्तीस और ये एक्स एक्स कट चुका है, ठीक है ना। ये चार से चार भी कट चुका है, छत्तीस और तीन उनतालीस यानी रूट उनतालीस आ जाएगा। तो यहाँ पर छः का स्क्वायर छत्तीस और ये तीन बचा था तो उनतालीस आ गया, यानी प्लस की वैल्यू ये माइनस की वैल्यू ये आई। हम आपको बता चुके हैं ये किसका होल अप स्क्वायर होगा तो तीन एक्स का होल अप स्क्वायर, और यहाँ पर ये किसका होल अप स्क्वायर होगा तो चार एक्स का होल अप स्क्वायर है। अब यहाँ पर देखेंगे तो a square minus b square है, यानी एक ब्रैकेट में तीन x plus one upon four x, ठीक है ना, और यहाँ पर तीन x minus one upon four x. बार बार करके नहीं दिखाऊंगा, एक बार में आपको समझ जाना है और पेपर में भी आपको ऐसे करना है ताकि बिल्कुल आपको देखते ही समझ में आ जाए। ये स्क्वायर का फॉर्मूला बनना है। इसकी वैल्यू आपने निकाली है रूट उनतालीस और इसकी वैल्यू आपको दे रखी है छः, तो उत्तर आ जाएगा छः रूट उनतालीस। बहुत आसानी से उत्तर आ गया दोस्तों। चलिए और प्रश्न देखिएगा दोस्तों, अब हमने प्लस वाला लिया है और आपको माइनस वाले में जाना है। हम चाहे प्लस से हो तब भी प्लस में पहुंचते हैं, माइनस हो तब भी माइनस में पहुंचते हैं, क्योंकि पावर अगर सिंगल दे रखी है दो में तो फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल अप स्क्वायर या ए माइनस बी का होल अप स्क्वायर, और दोनों में आता है a square plus b square plus two a b और माइनस वाले में माइनस टू ए बी। लेकिन ये माइनस में यानी ये किसका फॉर्म जनरेट कर रहा है, पक्की सी जनरेशन में जनरेट कर रहा है आपका x plus one upon x और ये कर रहा है आपका x minus one upon x. अगर आपको पता हो तो ये x plus one upon x को शो कर रहा है और ये x minus one upon x को शो कर रहा है। यानी अब हमें इससे माइनस निकालना पड़ेगा और हम आपको पढ़ा चुके हैं कि x plus one upon x का होल अप स्क्वायर निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे स्क्वायर हटा देंगे तो उधर अंडर रूट में चला जाएगा, तो आप डायरेक्ट लिख लीजिएगा x minus one upon x का होल अप स्क्वायर और माइनस का क्या करना पड़ेगा हमें यहाँ पे, अगर हमें प्लस से माइनस निकालना, मतलब अगर हमें माइनस निकालना है क्योंकि हमें माइनस फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो अगर माइनस निकालना है तो यहाँ पे इसका ये करके और माइनस का फोर ए भी लिखते हैं और x into one upon x cut जाता है। और ये हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि अगर हमें प्लस से माइनस में जाना है, मतलब आपका प्लस है और माइनस हमें निकालना है तो आप प्लस वाले का स्क्वायर करके चार घटा दीजिए और x into one upon x base same होने पे कट जाता है। ढेरों सवाल ऐसे पड़े हैं भाई। तो अब आप निकालेंगे तो यहाँ पर x minus one upon x अगर आप निकालेंगे तो अब ये बार बार हम नहीं करेंगे, दिए गए नंबर का स्क्वायर करिए तो तीन का स्क्वायर करो और चार घटा दीजिए अगर बेस सेम हो तो। तीन का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, नौ होता है, नौ में चार गया पाँच, तो उत्तर आ गया आपका इसका तीन और रूट पाँच, तो ये लिख दिया हमने तीन रूट पाँच आ गया दोस्तों। चलिए दोस्तों और क्वेश्चन लेते हैं ऐसे और करके दिखाते हैं कैसे हो। देखिएगा दोस्तों मैंने दो एक साथ प्रश्न ले लिए ताकि आपको और क्लियर हो और समय भी बचा पाए हम लोग। तो अब हम इसको करेंगे, ये देखिएगा वही है, पहले तो आप इसको पहचानिए। अगर हम इसको चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं x की पावर फाइव की power two a square minus one upon x की पावर फाइव की पावर टू। देखा, अगर आप इसको ऐसे लिख देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा x की power five plus one upon x की पावर फाइव एक तरफ और x की power five minus one upon x की पावर फाइव एक तरफ, ठीक है ना। अगर आपने ऐसे देख लिया तो ये समझिए सवाल आपका हो जाएगा, ठीक है ना। और अगर आप यहाँ पर ये देखेंगे कि इसको हमें हल कैसे करना है, तो पहले आपने ये देखा, अब हमें प्लस से कहाँ पे जाना है, माइनस पे, तो माइनस में जाने के लिए क्या करना होता है आप दोस्तों सभी को पता है बहुत आसानी के साथ में कि प्लस वाले का स्क्वायर करना है अंडर रूट चढ़ा करके, और इसमें कितना घटा देना है आपको, चार घटा देना है। तो पाँच का स्क्वायर मेरे दोस्तों पच्चीस होता है और पच्चीस में से चार गए तो आपका कितना बचेगा, इक्कीस, कितना हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो अब ये हमें वैल्यू पता चल गई, यानी पाँच रूट इक्कीस इसका उत्तर हो जाएगा। एग्जाम में आया है ये आपके। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी सेम है। अब हम यहाँ से क्या कर लेंगे, देखिए चौदह पूछी गई है, तो अगर आप इसको पहचानें तो x का पावर सेवन का power square minus one upon, यहाँ पर भी हम सेम करेंगे x की पावर सेवन का पावर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा x की power seven plus one upon x की पावर सेवन और x की power seven minus one upon x की पावर सेवन। अब हमें ध्यान रखना होगा मेरे दोस्तों कि यहाँ पर ये आपका प्लस का दे रखा है और हम माइनस का फाइंड आउट कर लेंगे, और माइनस का मेरे बच्चों फाइंड आउट करेंगे तो दिए गए नंबर का हमें स्क्वायर करना है, रूट उनतीस का स्क्वायर करेंगे तो उनतीस निकल आएगा और उसमें चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस, और रूट पच्चीस का अंडर रूट कितना होता है आप सभी जानते हैं पाँच, यानी माइनस वैल्यू की पाँच आई और इसकी वैल्यू उनतीस रूट दे रखी है तो पाँच रूट उनतीस इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए दोस्तों दो प्रश्न और लेते हैं और आपको करके दिखा। देखिएगा दोस्तों दो और प्रश्न लिए ताकि आपको और पैटर्न क्लियर हो, जितनी प्रैक्टिस कर पाए देख देख के उतनी ही करिए, ठीक है ना।
तो इतने इसीलिए वीडियो बन पाते हैं क्योंकि मैं बहुत सारे एग्जाम्पल देके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा हो, ठीक है ना, ताकि आपको और ज़्यादा क्लियर हो। तो देखिएगा सेम है, यहाँ पर ये तीन एक्स, अब बार बार इतनी धीमे तो नहीं लिखेंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा। तो यहाँ पर ये कुल मिलाकर हमने देखा कि ये आपका इसका होल अप स्क्वायर बनना है, यानी ए प्लस बी और a minus b a bracket में। आपको एग्जाम में ये सब मन में सोचना है क्योंकि इतना टाइम अगर आप केवल लिखने में लगा देंगे तो बहुत टाइम चला जाएगा, ठीक है ना। सीखे बड़े इत्मीनान से, करिए बहुत तेज, ठीक है ना। अब हमें यहाँ से माइनस वाले में जाना है, अब हम डायरेक्ट माइनस निकालेंगे। दिए गए नंबर का क्या करना होता है, हमें स्क्वायर करना होता है, तो पाँच का हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर पच्चीस, और आपका माइनस वाले के लिए माइनस करते हैं, कितना घटा देंगे, चार घटा देंगे हम आपका। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, पच्चीस चार गया इक्कीस, तो यहाँ पर हो गया आपका रूट इक्कीस, ठीक है ना। अब आप इसका उत्तर लिख दीजिए कितना रूट उत्तर आएगा। लेकिन एक चीज़ सावधान सावधान सावधानी क्या बरतनी है कि यहाँ पर ए भी अलग अलग है। देखिए वहाँ पर अभी तक एक्स और वन अपॉन एक्स आ रहा था, सेम था, बस आप यहाँ पर ये समझ जाइएगा कि यहाँ पर ये एक्स की जगह आपको यहाँ थ्री एक्स लिखना पड़ेगा और बी की जगह यहाँ पर आपको ये, क्योंकि देखिए होता है फॉर्मूला जो होता है आपका फोर ए बी होता है, और ए बी इस बार अलग अलग है तो कटेगा नहीं, तो यहाँ से ये काट लीजिएगा और ये चार से चार कट लीजिएगा, तो पच्चीस में से तीन घटाइएगा, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा बाईस, ठीक है ना। थोड़ा सा संभल के करेंगे तो इसीलिए पैटर्न ये बदल गया है। तो बाईस यहाँ लिखा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, प्लस वाले की वैल्यू है आपकी पाँच और इसका निकला है रूट बाईस, तो पाँच रूट बाईस इसका उत्तर हो जाएगा बहुत आसानी के साथ, ठीक ना। सिमिलरली यहाँ पर भी देखिएगा बेस अलग अलग है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे थ्री एक्स और यहाँ पे टू एक्स है केवल, तो और देखेंगे तो ये किसका होल अप स्क्वायर बनेगा, तो अब आप देखते समझ गए होंगे three x plus two upon x का और three x minus two upon x का, ठीक है ना। हमें यहाँ से माइनस वाला निकालना और माइनस वाले निकालने में क्या ट्रिक होती है, दिए गए नंबर का स्क्वायर करिए अंडर रूट लगा के पाँच का स्क्वायर, और अगर बेस सेम नहीं है माइनस वाले में माइनस करेंगे और बेस सेम नहीं है तो four into a into base भी लिखिए, और बेस कितनी है आपकी टू बाई एक्स और ये थ्री एक्स, ये कट गया तो चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, ये होता है पच्चीस, पच्चीस में चौबीस गया एक, और रूट एक की वैल्यू एक होती, यानी इसका उत्तर कितना आ जाएगा आपका पाँच, और एक की वैल्यू कुछ होती नहीं है तो एक ही हो गया, तो पाँच इसका सही उत्तर हो गया। ये एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए दोस्तों और क्वेश्चन लिख देते हैं और देखिएगा दोस्तों अब हमने नया टाइप लिया है, इसमें एक ही क्वेश्चन लिया है क्योंकि अब इसमें समझ जाएंगे, ढेरों पहले माइनस के हम लोग प्रैक्टिस कर चुके हैं। यहाँ पर देखिएगा जो बेस आपका ऊपर होना चाहिए वो नीचे दे रखा है और जो नीचे होना चाहिए वो ऊपर दे रखा है, और बेस अलग अलग भी है। अभी आप जानते हैं, बहुत बार हम बता चुके हैं, ये आपका बनेगा आपका, जैसे अगर आप स्क्वायर देखेंगे तो फाइव एक्स प्लस का वन अपॉन फोर एक्स और आपका five x minus one upon four x, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम यहाँ पर देखेंगे, यहाँ से मैं माइनस में निकालना, पहले बेस बदलना पड़ेगा, पाँच ऊपर चाहिए और चार नीचे चाहिए, तो हम फाइव बाई फोर से दोनों इक्वेशन में क्या कर देंगे, गुणा करा देंगे, और जब गुणा कराएंगे तो ये देखिएगा ये आपका फोर एक्स हो जाएगा और ये वन अपॉन फाइव एक्स जैसे लिखा है जो का त्यों वैसे लिख देंगे, और ये हो जाएगा फाइव बाई फोर यानी हो जाएगा ये टेन, कितना हो गया टू फाइव ज़ा टेन। और जब एंट्री करेगा तो चार से चार कट गया, ऊपर पाँच चिपक जाएगा, और जब ये एंट्री करेगा तो पाँच से पाँच कट जाएगा, वन अपॉन कितना बचेगा फोर एक्स बचेगा, और ये हो गया दस। अब प्लस वाले से माइनस निकालने के लिए हम लोग महारत हासिल कर चुके हैं, चैंपियन बन चुके हैं। दिए गए नंबर का स्क्वायर करेंगे, टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, माइनस फोर कर देंगे, लेकिन अगर बेस सेम होगा तभी करेंगे फोर, नहीं तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा बेस भी। और बेस जब हम पूरा लिखेंगे तो ये आपका कट जाएगा, फोर से फोर कट गया, सौ में से पाँच गया, अंडर रूट पचानवे हो जाएगा। बस आप उत्तर लीजिएगा, दस ये आया है, रूट पचानवे आ गया, दस रूट पचानवे आपका उत्तर हो गया बहुत आसानी से। दोस्तों अब हम आपको अब नए पैटर्न पे लेके चलते हो, दिखाते हो कैसे होंगे। चलिए दोस्तों, बीच बीच में ऐसे सवाल बताने भी जरूरी है जो एग्जाम में आते हैं। अब आप, क्योंकि मैं फॉर्मूला ही पढ़ा रहा हूँ आपका ए प्लस बी का whole up square, A minus B का होल अप स्क्वायर का, तो अगर आप ये सवाल देखोगे, पहली बात तो ये सेकेंडों का सवाल है, लेकिन सेकेंडों से पहले मिनटों में करिए। क्यों? क्योंकि आपको तभी शॉर्टकट आएगा जब आप लॉन्ग कट समझ पाओगे। तो देखिए, अगर हम इस चीज में ये करें कि हमें x plus one upon x, A, x की वैल्यू दे रखी है a plus one upon a और y की वैल्यू दे रखी है a minus one upon a, तो हमसे x की पावर फोर प्लस वाई की power four minus two x square y square पूछा गया है। तो अगर आप गौर से देखें तो अगर जो हमें पूछा गया पहले उस पर काम करते हैं, जैसे x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर माइनस का two x square y square, तो आपको ये देखने में ऐसा लगेगा कि किसी का फॉर्मूला बनना है, बिल्कुल बनना है। अगर हम इसको एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिख दें और इसको हम वाई स्क्वायर का स्क्वायर लिख दें और इसको लिख दें टू एक एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो अब आपको समझ में आ रहा होगा ये फॉर्मूला बनना है। किसका फॉर्मूला बनना है आप जरा बताइएगा। तो फॉर्मूला बनना है आपका A square plus B square आपका माइनस टू ए बी का, यानी ये समझ में आया ये आपका ए प्लस बी का होल अप स्क्वायर है। तो ए की जगह ये है और बी की जगह आपका ये है, का होल अप स्क्वायर का मतलब क्या बनना है आपका, ये बनना है, ये माइनस का है, ए प्लस बी का नहीं, ए माइनस बी का होल अप स्क्वायर बनना है। देखिएगा A square plus B square minus two A B, तो यहाँ माइनस का ये बात याद रखिएगा। अब देखिएगा यहाँ पर भी फॉर्मूला बनना है, क्या बनना है, A square minus B square का, तो एक्स माइनस वाई एक ब्रैकेट में, एक्स प्लस वाई एक ब्रैकेट में, ठीक है ना, और इनको ऐसे करके हमने यहाँ पर लिख लिया, ठीक है ना। जब हमने ये लिख लिया, अब हम वैल्यू पुट करेंगे, एक्स की जगह जब हम पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे आपका a plus one upon a, तो a plus one upon a, और यहाँ माइनस है तो जब माइनस एंट्री करेगा तो जो यहाँ पर ए प्लस का था वो माइनस का, और वन अपॉन ए जो माइनस का था वो प्लस का हो जाएगा, जो मैंने लिख दिया। अगले ब्रैकेट में जब आप देखेंगे, ब्रैकेट थोड़ा सा मझला लगा दीजिए, मतलब मिडिल ब्रैकेट, क्योंकि अभी बड़ा ब्रैकेट में स्क्वायर लगाना है, ठीक है ना। आपने ऐसे कर दिया और आपने यूं कर दिया। इसके बाद देखेंगे एक मझले ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई यानी a plus one upon a और वाई की वैल्यू आपकी है a minus one upon a, ठीक है ना। इसको ब्रैकेट में बंद कर दिया और पूरे ब्रैकेट का हम लोग ने क्या लगा दिया, स्क्वायर लगा दिया, ठीक है ना। इतना बड़ा दिख रहा है, खुकार है नहीं, लेकिन समझने भर का है। अब देखिएगा यहाँ ए से ए कट गया और यहाँ पर अगर आप देखेंगे वन अपॉन ए से वन अपॉन ए कट गया। यहाँ पर अगर आप महसूस करेंगे तो one upon A plus one upon A जो हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका टू अपॉन ए, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप महसूस करेंगे तो ए और ए कितना हो जाता है, टू ए हो गया, यहाँ ए से ए कट गया और दोनों का स्क्वायर चढ़ा हुआ है तो टू का इंटू टू करेंगे तो फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा। बहुत आसानी के संग ये निकल आया, समझने के लिए था ऐसा, लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है। तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि आपको कैसे करना है, शॉर्टकट देखना है, क्योंकि देखिए शॉर्ट कुछ नहीं होता है।
शॉर्ट जो निकलता है वो लॉन्ग ही से कुछ चीजें हम लोग क्या करते हैं, काट कूट के अपने मन से बनाते हैं और देखते हैं। देखिएगा इसको सेटिस्फिकेशन मेथड बोलते हैं कि आप ए आप की कोई वैल्यू मान लीजिए, ऐसी मान लीजिए जिससे इन्फिनाइट या अनंत ना बने, बाकी आप कुछ भी मान लीजिए, पूरे सवाल में अनंत नहीं बनना चाहिए। जैसे अगर हम यहाँ रखें ए की वैल्यू वन रख लें, कितनी रख लें, ए की वैल्यू वन रख लें और यहाँ पर उठाएंगे तो x बराबर यहाँ रखेंगे बच्चों तो एक प्लस एक बटा एक एक होता है क्योंकि ए की वैल्यू वन मानी तो x की वैल्यू टू निकल आई। और y में अगर हम रखने जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों और हम यहाँ पर रखते हैं मेरे प्यारे बच्चों अगर हम ये, तो a की वैल्यू वन और वन अपॉन वन का मतलब वन होता है, तो यहाँ y की वैल्यू जीरो निकल आएगी। अब उठा के आप यहाँ पटक दीजिए, x की वैल्यू दो, तो मैं यहाँ दिखा दे रहा हूँ आपको डायरेक्ट, ये आपने लॉन्ग समझ ही लिया होगा। मैं रख रहा हूँ x की पावर फोर का मतलब टू की पावर फोर, ठीक है ना, और देखिएगा यहाँ जीरो की पावर फोर माइनस का टू इंटू कितना हो गया, टू का स्क्वायर इंटू जीरो का स्क्वायर। अब ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा क्योंकि जीरो से किसी नंबर का मल्टीप्लाई कराते हैं तो कितना आता है, जीरो। अब यहाँ पर जीरो की पावर फोर, ये भी जीरो, टू की पावर फोर कितना आ जाएगा, सोलह। यानी देखिएगा इसका उत्तर कितना आ गया, बहुत आसानी के संग सोलह आ गया। दोस्तों चलिए एक दो प्रश्न और ऐसे लेते हैं और आपको करके दिखाते हैं वो कैसे होंगे, अब उसमें शॉर्ट ही करेंगे, ठीक है। चलिए देखिएगा दोस्तों, अब हम लोग सिर्फ शॉर्ट करेंगे, ए की वैल्यू मानेंगे वन, आप कुछ भी मान सकते हैं, टू भी मान सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कमेंट में डालिएगा तो टू मान के निकाल देंगे, या कर लीजिएगा तो लिख दीजिएगा यस हो गया। तो यहाँ पर अगर हम वन रखेंगे तो ये वन का स्क्वायर वन और यहाँ पर भी वन का स्क्वायर वन, तो एक्स बराबर, इस बार हमने स्क्वायर लिया है पावर फाइव, आंसर सेम ही आएगा, देखिएगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ रखेंगे वन तो वन और प्लस वन कितना हो जाएगा टू, और y की वैल्यू रखेंगे वन वन तो वन का स्क्वायर वन माइनस वन का स्क्वायर वन और वन में वन गया कितना बचेगा जीरो, उठा के पटक दीजिए और रखा था हम लोगों ने, तो यहाँ पर फिर से बनेगा टू की पावर फोर प्लस जीरो की power four minus two into यहाँ पर हो गया आपका टू का स्क्वायर इंटू जीरो का स्क्वायर, ये तो पूरा जीरो हो गया झामताम, और टू की पावर फोर का मतलब सिक्सटीन हो गया, ठीक है ना। यहाँ पर भी पावर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पावर फाइव भी रख के करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, पूरा सॉल्व करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ जब रखेंगे मेरे प्यारे बच्चों तो आपको देखने में पता चलेगा कि यहाँ पर ये जो आप रखेंगे, यहाँ पर ए एक वैल्यू वन रख लिया हमने, मान लिया, तो ए एक्स बराबर टू आ जाएगा और वाई बराबर कितना आ जाएगा आपका जीरो आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ए वन की पावर कुछ भी हो वो वन ही रहती, तो वन प्लस वन टू और वन माइनस वन तो यहाँ जीरो। अब उठा के फिर रख दीजिए तो इसका उत्तर कितना आ जाएगा सोलह, क्योंकि मैंने ऊपर करके दिखा दिया, ठीक है ना। आप पूरा सोल्यूशन भी करके देख सकते हैं, कमेंट करके बताइएगा कि आपने सोल्यूशन इसका कराया कि नहीं। जब सोल्यूशन करेंगे तो लास्ट में जो आपका टू ए बचा था वहां पे याद है आपने टू अपॉन ए, तो वहां पे टू अपॉन ए की पावर कितनी बचेगी फाइव इंटू, और वहां पर बनेगा आपका टू ए की पावर फाइव, वो फिर कट जाएगा फोर का, फिर स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन आ जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों में सोलह ही आता है, लेकिन एक्चुअली में बहुत प्रैक्टिस करने पर एग्जाम में जब दिखता है तो लड़के डायरेक्ट सोलह टिक कर देते हैं। तो दोस्तों ये आपका पंद्रहवां पार्ट था, होप को आपको एंजॉय करा होगा अपने इस पार्ट में। खूब मन से वीडियो देखिए, खूब मन से सिलेक्शन के लिए दौड़िए और ढेर सारा प्यार करिए, शेयर करिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरी तरफ से, Wizard Academy की तरफ से टाटा।